हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो बिल्कुल फ्रेंड्स, आप ये खूबसूरत से zinnia के फ्लावर को देख के समझ ही गए होंगे कि आज के वीडियो का टॉपिक फ्रेंड्स बिल्कुल हमारे इस zinnia प्लांट पर है कि इसकी हम केयर कैसे करते हैं या फिर हम जो ट्रांसप्लांट करते हैं वो हम कैसे करें जिससे कि ये प्लांट नहीं मरे। ऑल अबाउट हम zinnia प्लांट पे बात करेंगे, क्योंकि अभी मैंने लास्ट वीडियो कम्युनिटी टैब पे अपनी zinnia की पिक शेयर की थी, तो आप लोग के काफ़ी कमेंट्स थे कुछ फ्रेंड्स के, जिससे कि मुझे लगा कि मुझे इस पर केयर वीडियो बनानी चाहिए। तो बिल्कुल फ्रेंड्स, आज का वीडियो बिल्कुल इसी प्लांट पर है और आप लोग का बहुत बहुत thanks कि कम्युनिटी टैब पे मैंने आज अपनी पिक लगाई और अपना बर्थडे मेरा है आज, और आप लोग ने बहुत प्यारे प्यारे से कमेंट्स किए हैं, उसके लिए फ्रेंड्स आप लोग का बहुत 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 thanks. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रहा हमारा zinnia का प्लांट और ये एलिगेंट zinnia है जिसमें थोड़े छोटे छोटे से फ्लावर आते हैं, पर बंचेस में फ्लावर आते हैं, काफ़ी घना ये प्लांट हो जाता है। और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में प्लांट दिखाया था वो दूसरी वैरायटी है, उसमें फ्लावर्स की साइज़ और पेटल का काउंट जो होता है वो ज़्यादा होता है, पर फ्लावरिंग कम होती है। तो ये एलिगेंट प्लांट है। तो चलिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले इसको तो हम लोग ने सीड से लगाया था, आपके साथ में ही हमने लगाया था। तो फ्रेंड्स, इसको लगाने के बाद मैंने आपको बताया था कि तुरंत ही आप बड़े पॉट में नहीं शिफ्ट करें, क्योंकि आपके कमेंट आए कि मेरा प्लांट जो है zinnia का, जैसे ही हम सीड से ग्रो करते हैं और जैसे ही उसको ट्रांसप्लांट करते हैं वो मर जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप छोटे प्लांट को बड़ा प्लांटर प्रोवाइड करा देंगे तो वो डेड हो जाता है, क्योंकि उनको शौक लग जाता है। तो मैंने जो किया है, अभी मैं आपको दिखाऊंगी भी, मैंने सेकंड बैच भी अपनी सीडलिंग की हुई है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ अभी। तो देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप सीडलिंग करें उसके बाद उनको निकाल कर कम से कम चार से छः इंच के गमले में ही रखें, तुरंत इतना बड़ा गमला नहीं दे दें, दस से बारह इंच का गमला नहीं प्रोवाइड कराया करें। वो प्लांट जो है शौक में चले जाते हैं और उनमें आप इतनी अच्छी फिर फ्लावरिंग नहीं ले पाएंगे। तो उससे अच्छा है जब आप सीडलिंग करें उसके बाद में उनको छोटा पॉट दें, उसके बाद में ही जब आपको लगे कि आपका प्लांट काफ़ी अच्छे से रूट डेवलपमेंट, जो उसकी रूट्स हैं वो डेवलप हो गई हैं, तब आप उनको बड़ा प्रोवाइड प्लांटर जो है प्रोवाइड कराया करें। तो पहली गल, जो कमेंट आया था वो इसी बात पे था कि उनके प्लांट डेड हो जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी सॉइल की मैं बात करूं तो जैसे सॉइल मैं अपने सभी फ्लावरिंग प्लांट की रखती हूं, बिल्कुल वही सॉइल है, ऐसा कुछ खास नहीं है। पर इसमें वाटरिंग का आपको काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। वाटरिंग के लिए इसकी सॉइल जो है वो मॉइस्ट होनी चाहिए, पर सॉगी नहीं। वेल ड्रेन्ड सॉइल इसको पसंद है, जिसमें कि आप फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट तक आप ले सकते हैं इसमें सैंड, ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट और टेन परसेंट एडिशनल चीज़ें जो आप कोकोपीट मिलाना चाहें, राइस खल मिलाना चाहें, ये सारी चीज़ें मिला के आप अपना ये सॉइल जो है तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप सॉइल तैयार करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करिए। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि आप यही सारी रेशियो ही फॉलो करें, पर आप वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करें कि देखिए अभी हमारे यहाँ लगातार दो दिनों से काफ़ी ज़्यादा बारिशें हुई हैं, जिसके बाद में अब आपको जैसे आज धूप है तो अभी ये थोड़ी सी मिट्टी मेरी सूख जाएगी, उसके बाद मैं इसकी गुड़ाई करूँगी। और फ्रेंड्स नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है वो ये कि जैसे अभी आप देख रहे हैं बारिशें अगर आपके यहाँ भी हो रही हैं तो आपकी भी मिट्टी इस तरह से सख्त हो जाएगी। बारिश होने के बाद हमेशा जो मिट्टियाँ हैं ना इस तरीके से सख्त हो जाती हैं। जैसे ही एक दिन की धूप निकल जाए आप इनकी गुड़ाई कर दें जिससे कि इसके अंदर एयर जा सके। तो इनको रूट रॉट की ही प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स। अगर आपने इनको रूट रॉट मतलब पानी ज़्यादा दे दिया तो ये जो है एकदम से अचानक से इनका प्लांट जो है वो डेड हो जाता है। तो ये पॉइंट हो गया। और इस तरीके से इनको बुशी बनाने के लिए आपको इनकी पिंचिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो मेरे पास कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनकी मैंने पिंचिंग नहीं की है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा काम हो चुका है इस टाइम, मैं उस प्लांट का पिंचिंग नहीं कर पाई और वो इसी तरीके से लैगी से हो गए। तो अगर आप चाहते हैं आपका प्लांट जो है एक बुशी और एक एकदम अच्छा सा शेप ले तो आप इसकी पिंचिंग करें। इस प्लांट की पिंचिंग मैंने चार बार की है और अभी भी एक तरीके से अगर आप देखें तो देखिए मैं पिंचिंग करती ही रहती हूँ। जैसे मैं फ्लावर लेती हूँ ना, उसके बाद देखिए ये पिंच ही हुआ, डेड हेड भी एक तरीके से पिंचिंग ही हो जाती है। जैसे कि जब ये आपके फ्लावर स्पेंड हो रहे हैं, देख रही है, देखिए इस फ्लावर से इसका रंग भी आपको फेड लगेगा और ये डल से हैं। तो जब मैं इसको डेड हेड करूँगी तो मैं बिल्कुल ही देखिए ये यहाँ से डेड हेड करूँगी, जिससे कि नए सूट्स हमारे यहाँ से आएँ और ये हमारा प्लांट जो है और घना हो जाए। यहाँ से करीबन दो सूट्स तो आएंगे ही आएंगे। तो इसी तरीके से मैं आपको दिखाऊं तो इस प्लांट की मैंने करीबन चार से पाँच बार पिंचिंग की हुई है। यहाँ देखिए अंदर से मैं दिखाऊं आपको तो ये यहाँ से एक स्टिक गई हुई है, शो नहीं हो रहा है। तो मैंने इसकी पिंचिंग की है। तो zinnia plant पे फ्रेंड्स पिंचिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सनलाइट की अगर मैं बात करूं तो सनलाइट फ्रेंड्स अभी जैसे कि बहुत तेज़ धूप नहीं, दोपहर की धूप नहीं, पर अगर इनको बारह एक बजे तक की धूप मिलती है तो ठीक है। दो से चार बजे की धूप जो वो लू वाली होती है उनसे आप इनको बचाएं। अगर आपके पास ग्रीन नेट है तो उन्हीं के नीचे रखें। मेरे सारे zinnia के प्लांट लगभग जो है ग्रीन नेट के नीचे ही हैं। तो अगर आपके पास नहीं है ऐसा ग्रीन नेट का सुविधा नहीं तो आप चादर वगैरह भी लगा सकते हैं, या फिर इनको थोड़ा दीवार के शेड में रख दें, जिससे कि कुछ देर के बाद इनमें दीवार की छाएँ आएगी तो वो वहाँ पे चल जाएंगे। तो अब मैं फ्रेंड्स अगर बात करूँ इनमें पेस्ट, तो इसमें जो पेस्ट सबसे ज़्यादा अटैक करता है वो लीफ माइनर का। तो आप देखेंगे कि इस तरीके से इसकी प्लांट की जो लीफ होती है वो इस तरीके से कर्ल हो जाती हैं। तो उसका सबसे अच्छा उपाय है कि आप रेगुलर बेसिस पे इस पर नीम ऑयल का स्प्रे करें। और अगर आपने ध्यान नहीं दिया है और लीफ माइनर अटैक हो चुका है तो आप कर सकते हैं उसकी लीव्स को कट करके हटा दें और रोगन नाम का जो इंसेक्टिसाइड होता है उसका स्प्रे करें। वो बहुत ही जल्दी इफ़ेक्ट करता है आपके प्लांट्स पर। बहुत जल्दी कोई भी कीट पतंगे हों वो तुरंत ही उनको ख़त्म कर देता है। तो देखिए ये मेरा प्लांट बहुत ही हेल्दी है और इसकी लीव्स वगैरह भी काफ़ी हेल्दी हैं। इस समय काम इतना हो जा रहा था, हो जा रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा अपने प्लांट्स पे भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ और आपको पता ही है कि मैं रूटीन में जो है वीडियो भी अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। तो ये बातें हो गई फ्रेंड्स, सन रिक्वायरमेंट हो गई। पानी आप इनको फ्रेंड्स जितना हो सके, या तो अगर आप इवनिंग में दे रहे हैं तो मैं ये इसी प्लांट पे नहीं बता रही हूँ, मैं हर प्लांट पे बता रही हूँ। तो जब अगर आप इवनिंग में दे रहे हैं तो आप यहाँ पे पानी देंगे, यहाँ पे पानी नहीं देंगे, क्योंकि होगा क्या, आप पानी शावर से या किसी भी चीज़ से देंगे तो इसकी लीफ पे या फ्लावर पे पानी अगर रह गया तो वो फंगस अटैक करेगा। उससे कहीं अच्छा है कि अगर आप इवनिंग में दे रहे हैं वो यहाँ दें, मॉर्निंग में आप बिल्कुल बहुत अच्छे से इनको नहला दें, जिससे कि स्पाइडर माइट का इस पर अटैक हो वो भी हट जाते हैं। जब आप स्प्रे से पानी देते हैं ना तो स्पाइडर माइट्स भी इस पे से हट जाते हैं और जितने भी पेस्ट जो छोटे-छोटे से होते हैं ना वो भी हट जाते हैं। जैसे कि अभी मुझे एक कमेंट आया था कि जो, जो ये मिली बग्स होते हैं ये भी बहुत ज़्यादा इस समय आते हैं, तो आप उनको स्प्रे से पानी दें, मतलब फोर्स से पानी देंगे तो जो भी इस पे होगा वो निकल जाएगा। वैसे मिली बग्स इस पे नहीं लगती हैं, लेकिन आपके विनका पे लगेंगे इस समय, पोर्चुलाका पे, पर्सलिन पे, इन सब पे मिली बग्स का अटैक होता है और सबसे खास करके आपके गुड़हल पर। तो आप स्प्रे से पानी दें, इनको शावर दें, तो कभी भी आपके स्पाइडर माइट्स को घर नहीं मिल पाएगा कि वो अपना जाल बना पाएँ, और जाल नहीं बना पाएंगे तो वो आपके प्लांट से न्यूट्रिशन नहीं ले पाएंगे। तो जब भी इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखें, इवनिंग में पानी दें तो इसके रूट्स में यहाँ पर दें और मॉर्निंग में आप इनको अच्छे से शावर करें। मैंने आपको बताया है कि मैं हमेशा ही मॉर्निंग में अपने प्लांट्स को शावर देती हूँ। तो ये कुछ बातें हैं फ्रेंड्स जिनका आप अगर केयर करते हैं ना तो आपके प्लांट्स बहुत हेल्दी रहेंगे। तो देखिए ये कुछ देखिए मेरे भी देखिए इस तरीके से हो रहे हैं इसमें, देखिए क्योंकि इसमें न्यूट्रिशन नहीं मिला, क्योंकि ये जो है इस तरीके से मेरा प्लांट रखा हुआ था इस तरीके से। तो सन की जो साइड होती है ना, वहीं उधर की ओर ये आपके प्लांट्स जो हैं मुड़ जाते हैं और उधर ही हेल्दी होते हैं। और ये बैक साइड देखिए किस तरीके से हमारा ये प्लांट लैगी हो गया है। तो अब मैं ये यहाँ से कट कर दे रही हूँ, जैसे कि एक देखिए ब्रांच तो यहाँ पर है ही है, दूसरी ब्रांच भी आ जाए, इसका कोई काम नहीं है, ये आप हटा दें। तो आप डेड हेड भी ज़रूर किया करें zinnia पे, जितना ही ज़्यादा आप डेड हेड करेंगे उतनी ही ज़्यादा आप फ्लावरिंग पा सकते हैं। तो कुछ वैरायटीज़ जो होती हैं zinnia की वो पेरेनियल होती हैं, जैसे ये वैरायटी आपकी पेरेनियल अगर आप रख सकते हैं तो रख सकते हैं, पर मैं नहीं रखती हूँ क्योंकि विंटर आपको पता है विंटर में वैसे ही बहुत सारे प्लांट्स हो जाते हैं। समर में ही कुछ ही एक, एक आध ही फ्लावरिंग प्लांट हैं, जैसे हमारे zinnia है, पर्चुला का पर्सलिन और सनफ्लावर और विनका, इतनी ही प्लांट है, बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं होती है। तो जल्द ही आपके लिए मेरा गार्डन ओवरव्यू भी आएगा जिसमें आपको मेरे सारे ही zinnia देखने को मिलेंगे। तो चलिए मैं आपको बिना पिंचिंग किए हुए प्लांट्स भी दिखा देती हूँ अपने, और जो मैंने ट्रांसप्लांट किए हैं उसके बाद के भी मैं आपको दिखाती हूँ प्लांट्स। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले जो मैंने सीडलिंग की थी उसके बाद में मैंने इसको एक छोटे से पॉट में चार इंच का मैंने पॉट रखा हुआ अपनी सारी सीडलिंग्स को लगाने के लिए। उसके बाद देखिए उसमें जब ये रूट्स मुझे नीचे से डेवलप दिखने लगे तब मैंने यहाँ पे लगाया है इनको। और देखिए इसकी मैंने लगाने के एक हफ्ते बाद मैंने इसको पिंच किया तो देखिए दो सूट्स आ रहे हैं इसमें से। यहाँ से मैंने पिंच किया है, दो ये ब्रांचेज आए। इसी तरीके से इस पर भी मैंने किया हुआ है, आ, नहीं इस पर नहीं किया, चलिए देखिए कभी कभी छूट जाता है मुझसे भी, ये मैं यहाँ से पिंच कर दे रही हूँ। और ये देखिए ये आप प्लांट देखें तो इसको मैं पिंच करना भूल ही गई थी, और ये देखिए किस तरीके से लैगी हो गया और ये इतना बड़ा हो गया। और लीफ माइनर अटैक की मैंने बात की तो ये देखिए यहाँ पे देखिए एक पेस्ट जा रहा है जो मेरे इस प्लांट को डेड कर सकता है। तुरंत अगर आप इस तरीके से कुछ ऑब्जर्व करें ना तो उसको तुरंत हटा दें। ये दिखने वाले कीड़े नहीं है, लेकिन इसके अंदर ये माइट्स होते हैं जो आपके प्लांट से न्यूट्रिशन ले लेते हैं। तो देखिए zinnia की आप पिंचिंग ज़रूर किया करें। एक ही प्लांट पे देखिए कितनी सारी ब्रांचेज अब आ रही हैं। और मेरे ऊपर वाले टेरेस पे भी मैंने जो आपके साथ में प्लांट लगाए थे वो लगाए, उसकी मैं पिंचिंग नहीं कर पाई हूँ, जिसकी वजह से वो काफ़ी लैगी हो गए। इधर मेरे सारे बेबी प्लांट्स ही लगे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.